बच्चों लीजिए, आज हम bahupad में कक्षा दसवीं गणित में फिर भाग करना सीखेंगे। तो bahupad प्रश्न दो में दिया है छः एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस वन को टू एक्स माइनस वन से भाग देना है और हमको भागफल और शेषफल ज्ञात करना है। तो इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि हमको जो है इस तरफ को देखना है, आपको बाएं तरफ का लास्ट अंक को आप जो जिसमें घात लगा हुआ है उसको आप देखेंगे और इसका इस अंक को देखो, यहाँ पर ये टू एक्स है तो हम इसमें क्या करें कि ये छः एक्स स्क्वायर बन जाए, इसी को आप ध्यान देंगे। चलिए मैं इधर रफ करता हूँ, इधर ये रफ है, इसको आपको समझाने के लिए है। चलिए हम इस दोनों अंक को हम ले लेते हैं और दो एक्स में हम क्या गुणा करें कि ये एक्स स्क्वायर लाना है, यानी इसका घात दो लाना है, तो एक एक्स से तो गुणा करना पड़ेगा ही। अब ये दो का पहाड़ा जो अंक है उसको छः बनाना है, तो किससे गुणा करेंगे भाई, तीन से। तो आपका इन दोनों को गुणा करेंगे तो तीन दूने छः और एक्स का एक्स से गुणा हुआ तो छः एक्स का वर्ग ये आता है। अब हमको इसी से मतलब है, छः एक्स स्क्वायर आया, यानी ये जो हम गुणांक चुने हैं इसी से इस पूरे पद को गुणा करेंगे। इधर जो भी आएगा उसको नहीं देखना है आपको। चलिए मैं गुणा कर देता हूँ यहाँ पर two x minus one into three x. अब इसका इसके साथ गुणा आप जानते हो ये होगा, क्या होगा, सिक्स एक्स स्क्वायर। इसका तो आप यहाँ से क्या आ जाएगा भाई, सिक्स एक्स स्क्वायर, और इसका वन से गुणा करोगे थ्री एक्स का तो माइनस थ्री एक्स आएगा। ये सिंपल सा है, इसको अंदर में लेके रखिए दोनों को, यानी यहाँ पर रख देंगे और यहाँ पर रख देंगे three x into three x, तो ये सबको आता होगा शायद। तो इस तरह से इसका उत्तर आया। तो हम यहाँ पर पहले जो लिए यहाँ पर लिखे थ्री एक्स और यहाँ पर जो आया ये six x square minus three x, six x square minus three x.
अब बच्चों हमको इसमें घटाना पड़ता है तो ये पूरा इस कोष्टक में इधर को कर देना, हाँ, और यहाँ पर या तो नीचे लिख देना भाई ये घटाना है, माइनस होगा तो ये क्या होगा, प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, कोष्टक निकालोगे प्लस हो जाएगा। इस चिन्ह को आपको देख करके अब इसमें हम जोड़ घटाव करेंगे। ये देखिए ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर प्लस का थ्री एक्स हो गया, ये माइनस का फाइव एक्स है, यानी ऋण का पाँच एक्स में धन का तीन एक्स जाएगा तो किसका बचेगा भाई, यहाँ पर बचेगा आपका ऋण का दो एक्स बचेगा, ये प्लस का हो गया है तो यहाँ से दो एक्स धन में चला जाएगा तो क्या बचेगा, तीन एक्स चला जाएगा धन में तो दो एक्स ऋण का बचेगा। अब इस वाले घर को हम यहाँ पर उतारते हैं, प्लस वन को यहाँ पर उतारते हैं। अब हमको क्या देखना है भाई, देखिए ये टू एक्स प्लस वन है और यहाँ पर टू एक्स माइनस वन से भाग देना है, तो ये तो सेम टू सेम है, यानी इसमें वन का गुणा कर दें पूरा में, two x two x minus one एक कम, यदि एक से गुणा कर दें तो इतना ही आएगा। लेकिन हमको ये देखेंगे यहाँ पर पहले से माइनस आया है और दूसरे पद को हम घटाते हैं, तो यहाँ पर माइनस वन से गुणा करोगे तो माइनस आएगा उत्तर, यहाँ पर क्या आएगा ये देखो, माइनस वन से मैं गुणा कर देता हूँ इसको, तो दो एक्स से कम माइनस का माइनस दो एक्स और माइनस माइनस वन इनका गुणा होगा एक गुणित एक बराबर धन का वन। अब देखो यहाँ पर हम लिखेंगे ये क्या आया है, माइनस दो एक्स प्लस वन, यहाँ पर आएगा माइनस दो एक्स प्लस वन, और इसको हम चूँकि घटाते हैं भाई यहाँ पर, तो ये माइनस करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये प्लस हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा प्लस का ये चिन्ह चेंज करना है आपको, इसलिए कोष्टक में कर देना, नहीं तो आपको आता होगा तो नीचे में इस तरह से आप लिख देना प्लस और ये माइनस। अब ये धन और ऋण क्या हो गया, धन का दो एक्स है और ऋण का दो एक्स है, कैंसिल हो जाएगा। ऋण का एक है और धन का एक है, ये भी कैंसिल हो जाएगा, यानी आपका क्या हो गया भाई शेषफल जीरो, कुछ नहीं बच रहा है। और भाग में हम क्या लिए माइनस वन एक कम, यहाँ पर हम क्या किए थे ये देखिए माइनस वन से गुणा किए तो इतना आया है। तो इसको जो है चिन्ह को आप देखना कि क्या चीज़ से गुणा करोगे तो ये घटेगा वहाँ पर। तो ये आप देखें कि यहाँ पर माइनस करना होता है, दूसरे पद को घटाना होता है, तो ये माइनस करेंगे तो इस चिन्ह को हम लाने के लिए माइनस वन से गुणा किए, तो ये हो गया आपका प्रश्न दूसरा। अब चलिए अब हम प्रश्न तीन देखते हैं। ये थोड़ा लंबा है, देखिए। bahupad है हमारा टू वाई क्यूब यानी दो वाई का घात तीन और प्लस फोर वाई स्क्वायर, ये प्लस है, plus four y square plus three y plus one को वाई प्लस वन से भाग देना है। तो बच्चों मैं इसको लिख लेता हूँ भाग, भाजक और भाज्य को। भाज्य है हमारा दो वाई का घात तीन plus four y square plus three y plus one और हमारा भाजक है वाई प्लस वन। अब बच्चों हमको यहाँ पर इसको देखेंगे और यहाँ पर इसको देखेंगे। हमको क्या लाना है भाई? टू। तो यहाँ पर तो टू नहीं है, किससे गुणा करेंगे इस पद को? दो से गुणा करना पड़ेगा ही। और मैं यहाँ लिख लेता हूँ आपको, ये रफ में हमारा यहाँ यहाँ करता हूँ, आपका है यहाँ पर y plus one में हमको लाना है भाई, ये लाना है, उसको लिख दे रहा हूँ टू वाई का घात तीन लाना है। अब इसमें क्या गुणा करेंगे तो दो, दो से गुणा करोगे ही, ये देखिए यहाँ पर दो, क्योंकि ये इसके साथ गुणा होगा और इसके साथ गुणा होगा, तो इधर पीछे को हमको देखना नहीं है, हमको ये पद लाना है। तो दो वाई आ जाएगा। अब ये y है और यहाँ पर y का घात तीन है, तो हमको किससे गुणा करना पड़ेगा? Y गुण यानी y का वर्ग से गुणा करेंगे। इससे पहले बताया था y गुणित y बराबर y का वर्ग होता है, और इसमें एक y और गुणा कर दिए तो ये y का घात तीन होता है। तो एक तो है, दो का यहाँ पर नहीं है, ये हम अब इसको ये आ जाएगा आपका y का घात दो y का घात तीन। चलिए यहाँ पर गुणा कर देता हूँ मैं, ये हो जाएगा इसका, इसके साथ लिखोगे क्या हो जाएगा भाई, दो वाई का वर्ग इंटू वाई, इसके साथ यहाँ रख दीजिए, प्लस का प्लस कर दीजिए, ये दो वाई को यहाँ रखिए एक के साथ, एक गुणित दो वाई का वर्ग। ये सरल तरीका से और बता दे रहा हूँ मैं, डायरेक्ट इसको लिख सकता हूँ। तो ये हो जाएगा दो वाई का घात तीन y into y, y square into y बराबर टू वाई का घात क्यूब प्लस टू वाई का वर्ग। ये इसको हम यहाँ पर लिखेंगे, चाहे उधर टू वाई का वर्ग cube plus two y square.
अब बच्चों यहाँ पर इस पूरे कोष्टक में इसको घटाना है तो ये माइनस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। और अब यहाँ पर देखते हैं ये तो कैंसिल हो गया, उतना ही पद हम लाए हैं। अब ये माइनस है, अरे फोर वाई का स्क्वायर है, फोर वाई में टू वाई घटेगा, यानी चार वाई का वर्ग है, चार ठो वाई का वर्ग है तो दो ठो वाई का वर्ग गया तो क्या बचेगा भाई, धन का बचेगा, टू वाई का वर्ग ये हो गया। अब इस एक पद को उतारेंगे यहाँ पर थ्री वाई। अब बच्चों हमको क्या लाना है भाई, ये देखिए टू वाई का वर्ग लाना है, इस पद को देखना है, इधर को केवल, इधर क्या आएगा उसको आप मत मत देखो। तो इसमें हम फिर गुणा करके देखेंगे। देखो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ ये रब के लिए आपका है y plus one में हमको लाना है, क्या लाना है, टू वाई का स्क्वायर लाना है। यहाँ पर लिख देता हूँ क्या लाना है उसको, टू वाई का स्क्वायर लाना है। तो इस पद में बेटे लोग यहाँ पर देखते हैं हम कि दो से तो गुणा करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ दो नहीं है, ये दो लाना है। और y का वर्ग कैसे होगा, y से गुणा करेंगे। अब इससे गुणा कर देते हैं, देखो दो वाई का वर्ग हो गया, इसके साथ गुणा हुआ तो दो वाई का वर्ग, और एक के साथ गुणा होगा तो क्या होगा, दो वाई, यानी दो वाई स्क्वायर प्लस दो वाई। तो यहाँ पर लिख देते हैं दो वाई स्क्वायर प्लस दो वाई। ये किससे गुणा किए, अब हम यहाँ पर देखते हैं ये माइनस इसको घटाना है आपको और ये भी हो जाएगा माइनस, तो बच्चों ये भी कैंसिल हो जाएगा। अब ये दो वाई और ये माइनस का हो गया है, इसका चिन्ह को देखो नीचे में घटाना पड़ता है उसको, तो ये क्या हो गया, तीन में दो चला गया तो वाई बचा और प्लस वन को नीचे लेके आएंगे। तो ये कितने से गुणा किए थे इसको, तो आया था दो वाई। तो यहाँ पर हम लिखेंगे पहले स्टेप में कितने से गुणा किए थे, ये देखो दो वाई स्क्वायर से गुणा किए थे, तो यहाँ पर लिख लिखते जाना है आपका दो वाई स्क्वायर प्लस दो वाई, ये दो स्टेप को भाग दिए हैं जो ये आया हुआ है। अब इसमें देखते हैं हम ये प्रश्न भाजक क्या है आपका y plus one, और यहाँ पर कितना है y plus one, यानी प्लस वन से आप सीधा गुणा कर दोगे तो आ जाएगा एकम में y plus one एकम y plus one. यहाँ पर हम ले लेते हैं y plus one. अब इसको आप घटाओगे भाई, ये चिन्ह पलटेगा माइनस माइनस, ये क्या हो गया निरस्त हो गया, ये भी निरस्त हो गया, शेषफल क्या बचा शून्य। तो इस तरह से इसका जो है आपका भागफल two i square plus two i plus one हुआ और शेषफल क्या हुआ बच्चों, शून्य हुआ, कुछ नहीं बचा यहाँ पर तो शून्य है। तो इस तरह से आपको भाग देना है और ट्राई कीजिए, आपको निश्चित रूप से आएगा सब। यानी जब तक मन में विश्वास नहीं रखोगे तब तक बनेगा नहीं। दो चार बार इस वीडियो को देखिए और उसके बाद कोशिश कीजिए। और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग सब्सक्राइब करेंगे और शेयर भी करेंगे। धन्यवाद।